नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो लेकर आया हूं बड़ा इंपॉर्टेंट वीडियो है। इसका टाइटल है Pak media crying to see 117 Indian athletes in Olympics. तो जी हाँ, स्क्रीनशॉट लगा देता हूं। तो हमारी तरफ से 117 एथलीट्स का जो दल है वो दल भेजा गया है पेरिस ओलंपिक में, और पाकिस्तान की तरफ से शायद 6 या 7 गए हैं। तो जाहिर सी बात है, इससे आपको पता चलता है कि आपके यहाँ स्पोर्ट्स को कितनी अहमियत दी जाती है और हमारे यहाँ कितनी दी जा रही है। और आपने अगर देखा होगा पिछले 2-4 ओलंपिक से, तो बिल्कुल लगातार जो ऐसे रिजल्ट्स आ रहे हैं जिससे हमारे मेडल्स की संख्या जो है वो बढ़ती जा रही है। तो आइए देखते हैं कि इस वीडियो में क्या बताया जा रहा है।
दोस्तों नमस्कार, कल से ओलंपिक स्टार्ट होने वाले हैं और हमारे 117 एथलीट इसमें हिस्सा लेंगे, जिसमें नीरज चोपड़ा भी शामिल है, जिसने पिछली बार गोल्ड मेडल जीता था। और 2021 के ओलंपिक्स में हमारे खिलाड़ियों ने 7 मेडल जीते थे, जिसमें एक गोल्ड मेडल था। और हमें इस बार पूरी उम्मीद है कि इस बार हम कम से कम 2 या 3 गोल्ड मेडल जरूर जीतेंगे, क्योंकि हमने तैयारी बहुत अच्छी की है इस बार और हमारी गवर्नमेंट ने बहुत सपोर्ट किया है इनको। तो हमें पूरी उम्मीद है कि इस बार ये लोग बहुत अच्छा करेंगे। और वहीं दूसरी ओर Pakistani मीडिया रो रही है कि उनके केवल 7 एथलीट गए ओलंपिक में इस बार, इसमें 3 तो वाइल्ड कार्ड है, 4 ने क्वालिफाई किया, यानी कि इतना बुरा हाल है उनका। अब वो खुद मान रहे हैं कि हमें सीखना चाहिए भारत से कि भारत इतना खेलों में कैसे आगे बढ़ गया, क्योंकि उन्होंने 92 के बाद से कोई मेडल जीता ही नहीं है ओलंपिक्स में। पिछले 3 बार से उनकी हॉकी की टीम क्वालिफाई नहीं कर पाई है। दोस्तों ये हर गेम के बाद ऐसे ही करते हैं, जब जब इंडिया अच्छा खेलती तो इनको लगता है कि हम क्यों नहीं कर रहे अच्छा, क्योंकि ये लोग बिल्कुल बर्दाश्त ही नहीं कर पाते कि इंडिया इतने मेडल जीत कैसे रहा है, क्योंकि हमने पिछली बार चाइना में 107 मेडल जीते थे, जिसमें पाकिस्तान केवल 3 मेडल जीत पाया था और अफगानिस्तान भी इनसे आगे था। तो ये लोग इसी का रोना रो रहे हैं कि हम इतना पीछे क्यों हो गए भारत से, क्योंकि इनके वहाँ स्पोर्ट्स में बहुत ज्यादा करप्शन है। वो लोग बस अपना पेट भरने की सोचते हैं। इनके पास केवल एक अच्छा प्लेयर है, अरशद नदीम।
सर आप अहाता कैसे करते हैं ये जो तीस साल में हमें मेडल नहीं मिल सका, स्पोर्ट्स बोर्ड और पीओए की आपको पता है लड़ाइयाँ भी चलती नहीं। कुछ पिछले ओलंपिक्स में कितना बड़ा बजट इस्तेमाल हुए बगैर पीएसबी से गवर्नमेंट को वापस गया, इससे ज़्यादा दुख की बात हो नहीं सकती।
वापस कर बहुत ज़्यादा, बहुत
लेकिन 25 करोड़ की आबादी में, 24 करोड़ की आबादी में सात एथलीट का जाना, 11 हमारे ऑफिशियल गए हैं, अठारह लोग हैं, क्या समझते
बिल्कुल।
बताइए, जितने एथलीट नहीं है उससे ज्यादा ऑफिसर्स गए हैं। कमाल है यार।
समझते हैं सर इसको इसको चले जो हुआ सो हुआ, शायद भी अगर बेहतर करना है तो इंडिया हमारे सामने एक एग्जाम्पल है।
जी हाँ।
उन्होंने पिछले 15-20 साल के अंदर ओलंपिक में वो एक जाइंट पावर बन के उभरे। 92 में हमने आखिरी आखिरी मरतबा ओलंपिक्स में मेडल जीता। आ, कितने अफसोस की बात है, जैसे हमारी हेडलाइन में था कि तकरीबन 23-24 करोड़ जो भी हमारी ऑफिशियल आबादी है, हम दुनिया में सबसे वर्स्ट रिकॉर्ड होल्डर हैं।
मैं तो समझता हूँ कि ये बहुत ही अफसोस होता है कि पाकिस्तान का एथलीट जो है वो इस वक्त स्ट्रगल कर रहा है। सिर्फ सात एथलीट जाना ओलंपिक्स में, ये तो पाकिस्तान एक ज़माना डेफिनेटली 125 का भी कंटिंजेंट गया है पाकिस्तान का, तो इतना ज़्यादा तो ये यकीनन मायूसी है।
सालों से ये फेडरेशन से बैठी हुई हैं, लेकिन आपस के फड्डे, लड़ाई झगड़े, इख्तलाफात, पावर, इन्होंने हमारे एथलीट को पीस दिया है।
We are
मैं ये नहीं कह रहा कि हमारे एथलीट्स में दम नहीं है या फैसिलिटीज़ नहीं है, फैसिलिटीज़ का थोड़ी सी कमी ज़रूर है, लेकिन इन एथलीट्स को आप पूरा मौका दें।
देखिए, हम ये खाना
थोड़ी कमी, क्या बात कर रहे हैं सर? मतलब यहां भी आप पॉलिटिक्स खेल रहे हैं।
पाकिस्तान में एथलीट्स के लिए थोड़ी कमी है, अजी थोड़ी सी चीज है उनके लिए, बाकी नहीं है। 90% फैसिलिटीज नहीं है पाकिस्तानी एथलीट्स के पास। वो अरशद नदीम बेचारा, उसको तो उसके फादर ने अपनी जमीनें बेचकर जूते और भाला दिलाया था। क्या बात करते हैं आप।
खाना पूरी वैसे क्यों करते हैं? मतलब अगर हम ना भी जाएं, क्योंकि कोई नाम तो कमा नहीं रहा, वहां जाके कुछ हो नहीं रहा, ना जाएं।
इतनी बुरी परफॉर्मेंस, किसी के कान पे कोई किसी के कान पे कोई जू नहीं
अफगानिस्तान हमसे ऊपर है, नहीं, कोई जिम्मेदारी कोई लेने वाला। वो पाकिस्तान स्पोर्ट बोर्ड कहेगा, Pakistan Olympic association, Pakistan Olympic association की Pakistan sport board, Pakistan sport board कहेगा ये खेलों की फेडरेशंस, ये इनके घर चक्कर कटता रहेगा और खानी ख़त्म हो जाएगी। जब भी कोई गेम्स हो रहे होते हैं, बात ये नहीं हो रही थी कि इस एथलीट्स को लेने यार ये खेल ऊपर जा रहा है, इस खेल में मेडल्स की उम्मीद है। बात ये हो रही थी कि आपके कितने ऑफिशियल जाएंगे, मेरे कितने ऑफिशियल जाएंगे,
हाँ, बस कितने लोग जाने हैं और कहाँ ठहरेंगे और क्या खर्चा आएगा, बस ये।
ऑफिशियल्स पे जाने पे तो बैन होना चाहिए कि तुम लोग जा ही क्यों रहे हो, उनके खाते में जो चीज आनी चाहिए वो भी तुम खा रहे हो।
कभी हमने सुना हुकूमती सतह पर कि कोई ओलंपिक के लिए कोई पॉलिसी है, कोई स्पोर्ट्स पॉलिसी? नेवर। हम, मैंने पहले भी अपने प्रोग्राम में जुमला यूज़ किया था, हमारे लिए ओलंपिक चांद रात की तरह है। एक रात पहले हम सबको इल्म होता है जी ओलंपिक आ गए, ईद मनाए जी ईद मनाए। तीन साल कहाँ थे हम सब?
अच्छा, ये जो क्योंकि अब ओलंपिक्स वाली बात कर रहे हैं तो स्पोर्ट्स से थोड़ा सा इस पर फोकस कर लेते हैं। देखिए, ये कोई तीन साल पुरानी कहानी तो नहीं है ना। मतलब मेडल
92 में बार्सिलोना में हॉकी में जीता था।
हमारे पास कोई इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है। आप ग्राउंड्स देख लें हमारे, आप ट्रैक एंड फील्ड देख लें हमारी, आप हॉकी की एस्ट्रोटर्फ देख लें, सबकी सब जो है तबाह हाल है। वजह यह है कि हमारे यहाँ आबादियों में से तो ग्राउंड गायब हो ही गए, स्कूल्स में से, कॉलेजेस में से भी ग्राउंड्स गायब हो गए। और अब हम दोबारा वही बात करें कि नहीं, हमें बिल्कुल बेसिक से शुरू करना पड़ेगा, टैलेंट को निखारने का सिस्टम नहीं है।
इतने शर्म की बात है ये, मुझे कहते हैं शर्म आ रही। पाकिस्तान का कौमी खेल क्या है? हॉकी। तीन ओलंपिक के गोल्ड मेडल, तीन सिल्वर मेडल, दो ब्रॉन्ज। इस मुल्क की जो तारीख है उसमें दस मेडल हमने सिर्फ ओलंपिक में जीते हैं, आठ हॉकी के हैं। पिछले दोनों ओलंपिक से कहते कलाम की बात पूरी कर लूं, और पिछले दोनों ओलंपिक से हॉकी टीम ने क्वालिफाई नहीं किया।
हाँ। आज सूरत ये आज सूरत ये है कि अगर कौमी हॉकी टीम का कोई लड़का शादी के लिए रजामंद हो तो जो होने वाले ससुराली हैं, पहला सवाल पता है क्या पूछते हैं?
क्वालिफाई नहीं किया।
कहने लगे ये बहुत अच्छी बात है कि तुम नेशनल टीम में हो, मगर काम क्या करते हो? आज ये हालत।
आपको पता है सेंटर कॉन्ट्रैक्ट से पाँच साल से छः साल से महरूम थे खिलाड़ी। अभी ओलंपिक में जब सवावा हुई तो जी ओलंपिक हॉकी फेडरेशन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। आपको पता है हमारे सेंटर कॉन्ट्रैक्ट की अनाउंसमेंट क्या की गई है? हमारा जो क्रिकेट का सेंटर कॉन्ट्रैक्ट है उसकी एक कैटेगरी के प्लेयर्स को दस लाख मिलते हैं सालाना।
हाँ जी।
महाना, माफ़ कीजिएगा, क्रिकेटर्स माइंड कर देंगे, सालाना की बात तो होती नहीं उधर।
क्या हाँ।
महाना दस लाख। हॉकी का जी हमारा जो टॉप का हॉकी प्लेयर जिसमें कप्तान भी है उसको मिलेंगे जी पचास हज़ार।
और उसको भी कहा गया हर महीने तुम्हें टेस्ट करेंगे, अगर जरा सा ऊपर नीचे हुआ तो ये पचास रोक दिए जाएंगे।
ओ भैया ये तो बहुत, बहुत बेहतर हालात हो गए हॉकी के, क्या कर रहे हो यार गफ्फार?
दो खिलाड़ी हैं, दो खिलाड़ी।
नहीं नहीं नहीं, बहुत बेहतर हालात हो गए हैं।
<laughs>
अप्रैल 2015 के मुकाबले में पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन का कैंप लगा, ट्रेनिंग कैंप पिंडी में, रियो की तैयारी के लिए 2016 में होने थे। अचानक दरमियान में वो कैंप इसलिए ख़त्म कर दिया गया था कि टीएडीए के जो पैसे हैं वो
पैसे नहीं है
खत्म हो गया।
ख़त्म हो गए थे। जब हॉकी इंडिया को पता चला तो उन्होंने कहा जी हमने ऐसी ऐसी खबर सुनी है कि आपको फाइनेंशियल मुश्किलात हैं, कैंप ख़त्म करना पड़ा है, हम खुदा के वास्ते, हम आपके हमसाए हैं, हम इसलिए मदद करना चाहते हैं कि हॉकी हो और इंडिया पाकिस्तान ना हो, ये कोई अच्छी बात नहीं है। ये नौबत आ चुकी है यार यहाँ पे।
बिल्कुल। और
ये बात तो मुझे पता ही नहीं है। और ये शायद बीबीसी के जर्नलिस्ट हैं ये, आई थिंक वजाहत समथिंग नाम है इनका। ये बात तो मुझे पता ही नहीं था। अरे पाकिस्तानियों शर्म कर लो यार, हमारे हॉकी बोर्ड ने कहा कि तुम्हारे हॉकी बोर्ड की हालत खराब देखते हो कि हम मदद कर देते हैं। अबे चुल्लू भर पानी में डूब मरो बे, कश्मीर के लिए चंदा इकट्ठा करते हो, पांच पांच रुपए लेते हो, अपने हॉकी बोर्ड के लिए चंदा इकट्ठा कर लो कभी, तुम्हारा नाम रोशन करेंगे, तुम्हारे देश का नाम रोशन करेंगे। कश्मीर तो कराना पाए चंदा इकट्ठा कर करके अपने नाम, कम से कम चंदा इकट्ठा करके उनको ही दे दो, एक आध मेडल ही ले, ले आएंगे बच्चे यार तुम्हारे खेल के। शर्म आ रही है तुम लोगों को? बड़े बेगैरत लोग हो यार तुम लोग यार। ये तो आज मुझे पता चला, अब तो ये पाकिस्तानियों को धोने के लिए एक और सबूत मिला मुझे यार, बहुत बढ़िया।
और
वो आपकी जो फेवरेट कंगना की एक मूवी का क्लिप था ना कि नहीं अभी तो हमने और भी जलील होना है, हाँ वो पता नहीं क्यों मेरे जहन में आ रहा।
इंडिया जो हमारा नेबर है उसमें एथलीट्स को इतनी इज़्ज़त दी जाती है, उनका इतना ख्याल रखा जाता है कि कोई भी एथलीट होता है उसकी बाकायदा तौर पर जो एसोसिएशन फेडरेशन है वो उसका ख्याल रखती है, हुकूमत उनको पैसे देती है। हम लोग उनके लिए क्या करते हैं? कुछ भी नहीं करते। यहाँ पंजाब स्टेडियम में खड़े होते हैं, गर्मी में यहाँ पे ट्रेनिंग करते हैं और चले जाते हैं।
हम्म हम्म
फिर हम उनसे उम्मीदें लगाते हैं कि वो मेडल लेके आएँ।
ऐसे ही है।
भाई उनको आप देते क्या हो?
हाँ हाँ बिल्कुल सही बात है।
आप ना उनका ख्याल रखते हो, ना आप उनके उनकी डाइट का ख्याल रखते हो, ना आप उनकी ट्रेनिंग का ख्याल रखते हो, ना आप उनको अकोमोडेशन देते हो, ना अच्छे तरीके से उनको आ, कोई आ, उनको फ़ायदा पहुंचाते हो फाइनेंशियली तौर पर, तो आप फिर उनसे एक्सपेक्ट क्या करते हो?
हम्म सही बात है।
मतलब अगर आपका झंडा थामे वो वहाँ पर जाते हैं तो आप उनको कम अज़ कम इतना तो सहूलियात दो कि आप, आपके लिए वो कुछ तो करें। लेकिन अनफॉर्चुनेटली यहाँ पर आवे का आवा बिगड़ा हुआ है, यहाँ पर कोई आ, हमारा कोई बिल्कुल भी स्ट्रक्चर स्ट्रक्चर नहीं है किसी किस्म का।
हम्म
हम लोग किसी तरीके से ग्रास रूट लेवल पर तो अमल दरामद करते ही नहीं है।
हम्म
तो इसलिए हमें चाहिए कि हम अपने एथलीट को जो उनकी रिक्वायरमेंट्स हैं, एक तो पर्ची सिस्टम ख़त्म होना चाहिए, एक आपको मेरिट पे तमाम एथलीट्स को लाना चाहिए।
हम्म
अब एक अरशद नदीम है जिससे आपको होप है कि गोल्ड मेडल आएगा, बाकी छः से आपको होप नहीं है।
हम्म हम्म
कुछ तो वाइल्ड कार्ड एंट्री हैं, शूटर्स हैं और फिर आपका अरशद नदीम है।
सही बात है।
तो ये यही ये तो चीज़ें हैं हमारी कि हमारा जो है वो क्वालिफायर सिर्फ दो जो है वो गेम्स हैं, बाकी कोई क्वालिफायर ही नहीं है, वाइल्ड कार्ड एंट्री है।
हाँ।
अब अरशद नदीम भी गोल्ड जीतेंगे कि नहीं जीतेंगे वो अलग बात है, क्योंकि सामने नीरज चोपड़ा है भाई, और नीरज चोपड़ा ने दिखाया है पिछले, चाहे वर्ल्ड एथलेटिक्स हो चाहे पिछला ओलंपिक हो, और भी एक आध प्रतियोगिताएं हुई थी उसमें भी गोल्ड मेडल जीता है। तो गोल्ड मेडल के जो सबसे बड़े दावेदार है वो नीरज चोपड़ा है। हाँ, उस दिन क्या होगा, अरशद नदीम अगर गोल्ड जीत जाते हैं बहुत अच्छी बात होगी यार, पाकिस्तान के लिए तो इतिहास रच देंगे अरशद नदीम। लेकिन इतना आसान नहीं है, क्योंकि अरशद नदीम की जो परफॉर्मेंस रही है या जो नीरज चोपड़ा की परफॉर्मेंस रही है पिछले कुछ टाइम से, आप देखेंगे तो नीरज चोपड़ा बहुत आगे हैं अरशद नदीम से, बहुत भारी है। बाकी उस दिन क्या होगा पता नहीं। उस दिन अगर नीरज चोपड़ा हमारे बिल्कुल फुल फॉर्म में रहे तो ले आएंगे, अरशद नदीम अगर उनसे बेहतर प्रदर्शन कर जाएंगे तो अरशद नदीम ले जाएंगे गोल्ड मेडल। अच्छी बात होगी दोनों देशों के लिए, तो पाकिस्तान के लिए तो खैर बहुत ही बड़ी बात हो जाएगी, हमारे लिए भी बड़ी बहुत बड़ी बात होगी। देखिए कुल जमा हमने सभी स्पोर्ट्स पर ध्यान दिया। देखिए कबड्डी से लेकर, कबड्डी हो, रेसलिंग हो, बॉक्सिंग हो, आर्चरी हो, अभी वर्ल्ड आर्चरी हुई है उसमें देखिए हमारे लोगों ने कितना बढ़िया परफॉर्म किया है। तो हम लगातार अपनी चीज़ें सुधार रहे हैं, चाहे वो एथलेटिक्स में हो, चाहे वो और भी दूसरे गेम्स में हो, बैडमिंटन हो, बाकी सारी चीज़ें हो। तो हम तो खिलाड़ियों पर मेहनत कर रहे हैं, हम लगातार ग्रास रूट लेवल पर काम कर रहे हैं, हम अपने खिलाड़ियों को सुविधा दे रहे हैं। मैं अभी भी कह रहा हूं कि खिलाड़ियों को बहुत अच्छी सुविधाएं नहीं दी जा रही हैं हमारे देश में, लेकिन अब लोगों में जागरूकता आ गई है, अब हम करना शुरू कर चुके हैं। और ये पिछले 10-15 सालों की मेहनत है कि आप लगातार देखेंगे, चाहे एशियन गेम्स हो, चाहे कॉमनवेल्थ गेम्स हो या ओलंपिक्स हो, हमने यहां पर परफॉर्मेंस अच्छी दी है, हमने यहां पर मेडल्स लेकर आए हैं। हम तो रिजल्ट पे बात करते हैं ना यार, और हम सुविधाएं भी दे रहे हैं, हम पैसे भी दे रहे हैं। तो धीरे धीरे ही सही, लेकिन हमारे देश में स्पोर्ट्स को लेकर उन उसको उसके इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर करने की कोशिश की जा रही है और इसमें और ज्यादा सुधार आएगा भी। लेकिन पाकिस्तान में जैसे इसका उल्टा हुआ है, पाकिस्तान में बद से बदतर स्थिति हो गई है और पाकिस्तानियों को रेडिकलाइजेशन से फर्क नहीं पड़ता जितना फर्क पड़ता है, बस मैं कह सॉरी रेडिकलाइज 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 हो रहे हैं, उनको इससे फर्क नहीं पड़ता कि खिलाड़ियों को सहूलियतें मिल रही हैं या नहीं मिल रही। पाकिस्तानी इस बात से खुश होते हैं कि भाई मदरसे से 10 लाख बच्चे निकल गए, अब क्या कमाल कर दिया, लेकिन वो नहीं देखते कि उनकी स्पोर्ट्स एकेडमी से कितने बच्चे निकल रहे हैं, उनकी स्पोर्ट्स एकेडमी में किस तरह की सुविधाएं हैं, उनको इससे कोई मतलब नहीं। तो भाई जब आप वहां पे काम नहीं करेंगे तो मेडल कहां से आएंगे? तो इसलिए रोना बंद करिए, काम करिए, रिजल्ट ना आए तब रोइए, काम भी नहीं करेंगे और तब जाकर रोना धोना शुरू कर देंगे। तो दोस्तों आप बताइए, आप वीडियो में comment जरूर करिए। जल्द मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।